नमस्कार दोस्तों, IQ G9 5G स्मार्टफोन लाँच होने वला है Amazon के अप्लिकेशन पर 12 मार्च को लेकिन इस फोन का प्रैजिंग और डिसकाउंट ओफर निगल के आच चुका है लेकिन इस फोन का प्रैजिंग और डिसकाउंट ओपर पहले ही सो कर दिया गया है किस तरीके से क्या होगा, सभी को अभिय हम जानने वाल है विकोज ऑफिशियल डिसकाउंट भी निगल के आच चुका है जिसको एड़ करने के बाद ये फोन काफी सस्ती का मिलेगा सबसे पहले आप यहाँ पर देख पारोगे IQ G9 5G स्मार्टफोन को यह फोन दो कलर के साथ आने वाल है और दोनों कलर काफी इंडरस्टिंग है दोस्तों इस फोन में स्पिसिफिकेशन भी काफी तगरा दिया गया है और काफी कम पराजिंग में यह फोन आने वल है विगोज इस फोन का पराजिंग तो कम है ही डिसकाउंट भी काफी अच्छे लिवल का है जिसके चलते ही फोन काफी सस्ती में आपको मिलेगा क्या कुछ है सभी के बारे में जानेंगे सबसे पहले हम बात करते हैं कुछ हाइलाइट एस्पिशिफिकेशन के बारे में तो IQ G9 5G स्मार्टपोन है इस फोन में आपको मिलता है 6.6 इंच का Full HD Plus Flat AMOLED डिस्प्ले और इस डिस्प्ले में दिया गया है 120 Hz का Reference तो डिस्प्ले काफी सही है बिजल्स थोड़े से आपको बरे दिखेंगे लेकिन अवरल यह डिस्प्ले काफी सही है इस डिस्प्ले मापको मिलता है 1800 Nits का Peak Brightness मतलब यह डिस्प्ले काफी ब्राइट है अगर हम camera setup की बात करें तो पीछे साइड से आपको मिलता है AI Dual Camera जहांपर 50 MP का Main Camera है जो कि है Sony का IMX882 वाला sensor और आता है OIS के साब उसके बाद एक और camera है जो कि है 2 MP का और front में दिया गया 16 MP का सलफी camera जो कि है संटर टीनी पंचुल के साब अगर हम प्रोसेसर की बात करें ती इस फोन में लगा हुआ है Miradakar Dimensity 7200 जो कि आता है LAPDDR4X RAM के साथ और UFS 3.1 storage टाइब के साथ 5G फोन है तो आपको मिलने वाला है अप्टू 10 5G के बैंड camera इस फोन का काफी average है लेकिन आप इस फोन में gaming बेरा अच्छे level तक कर पाऊगे because इस फोन का chipset काफी powerful है 5000 MS का बैटरी दिया गहा है जो कि आगा 44 Watt चाहर सपोर्ट के साथ और ये चाज़र आपको box में मिलने वाला है in display fingerprint होने बला है dual speaker के साथ ये फोन आता है headphone jack नहीं है Android 14 पर ये फोन आता है जो की वेस्ट है latest phone touch OS 14 पर बाकि जो look and design है उससे आप यहाँ पर देख पर होगे ये फोन दो कलर में launch होने वाला है 12 March को लेकिन इस phone का pricing और discount offer निकल के आठ चुक है official तरीके से मतलब कई बार ऐसा होता है कि company launch से पहले ही pricing और discount offer disclose कर देती है तो क्या कुछ है सभी के बारे हम जानेंगे वैसे ये phone कापी सस्ते का आपको मिलने वाला है हलाकि जो भी pricing है ऐसा pricing मैं आपको पहले से भी guess करके बता रहा हूं देखिए IQ G9 5G smartphone है इस phone का पहला variant है जो कि है 8GB 128GB का जिसका box pricing होने वाला है 20,000 उसके बाद एक और variant है जो कि है 8GB 256GB का जिसका box pricing है 22,000 तो box pricing ही इस phone का का काफी कम है अगर हम discount की बात करेंद यहां पर mention किय है कि आपको मिलने वाला HDFC bank और CAC bank के साथ discount जो कि है 20 रुपे का और इस discount को एड करने के बाद इसका जो बेस ब्रियंट है जो कि है 8GB 128GB का इसे आप बाई कर सकते हो 18,000 रुपे में और जो 8GB 256GB के ब्रियंट है इसे discount करने के बाद आप बाई कर सकते हो 20,000 में तो discount offer इस phone पर काफी अच्छे लेबल का है प्राइजिंग भी काफी सही रखा गया है और अभी कोई भी action offer को mention नहीं किया गया है लेकिन आप इस phone को EMI बेरा पर भी बाई कर सकते हो तो phone काफी सही है discount भी काफी अच्छे लेबल का है आप इस phone के साथ जा सकते हो camera decent है लेकिन आप इसमें gaming क काफी हाइन लेबल तक कर पाओगे वैसे भी आइको का phone gaming को ही टार्गेट करता है वैसे यह phone launch होने वला है 12 मर्च को लेकिन इस phone का पहला सेल आने वला है 14 मर्च को सभी यूजर के लिए और जो लोग Amazon के prime user है उने के लिए सेल आने वाल है 13 मर्च को 12 पीम में तो आपको इस कोईंट में लगके बता सकते हूं धन्यवाद